हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला एग्जाम SUPER SUNDAY में। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे मेघालय के बारे में। मेघालय एक पूर्वोत्तर राज्य है। इसके पिछले वाले सेशन में हम लोगों ने पढ़ा है सेवन सिस्टर स्टेट के जो राज्य हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ठीक है। तो ये स्टेट हमने पढ़ा है, ये आपका अरुणाचल प्रदेश। इसके बाद हम आज पढ़ेंगे आस मेघालय के बारे में, इसके बाद पढ़ेंगे असम के बारे में, ठीक है। तो मेघालय भारत का पूर्वोत्तर राज्य है, ठीक है। मेघालय का एक शाब्दिक अर्थ होता है बादलों घर, ठीक है। मेघालय को पढ़ने से पहले हम मेघालय को निम्न बिंदुओं के आधार पर पढ़ेंगे। पहले तो हम इसका परिचय पढ़ेंगे, ठीक है, कि मेघालय मेघालय का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, स्थापना कब हुई है, कितने जिलों को काट के असम के ए, असम के कितने जिलों को काट कर इसकी स्थापना की गई है, यहाँ पर बोली जाने वाली भाषा कौन-कौन सी है, वंश प्रणाली किस प्रकार की यहाँ पर है, कृषि किस प्रकार की है, मुख्य खाद्यान्न फसल कौन-कौन सी है, भौगोलिक तथ्य के बारे में पढ़ेंगे कि गारो खासी जयंतियाँ कहाँ पर स्थित हैं और इनकी क्या-क्या विशेषता है, वन्य जीवन में पढ़ेंगे कौन-कौन से बायोस्फीयर रिजर्व हैं और आपके सेंचुरीज या अभ्यारण्य कौन-कौन से हैं, जलवायु में पढ़ेंगे कि कितना इसका आर्द्रतम तापमान होता है, कितने एम एम वर्षा रिकॉर्ड की जाती है, वर्षा वाले कौन-कौन से क्षेत्र हैं सर्वाधिक। राजमहल गारो गैप पढ़ेंगे कि ये आपका जो राजमहल पहाड़ी के साथ किस तरह के, के भ्रंश द्वारा अलग हुआ है ये। जल संग्रह का तरीका पढ़ेंगे कि मेघालय के लोगों का जल संग्रह का तरीका किस प्रकार है। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं मेघालय के बारे में। तो फ्रेंड्स, मेघालय का शाब्दिक अर्थ है बादलों का घर, ठीक है। इसकी राजधानी क्या है? शिलांग है। ये भारत का पूर्वोत्तर राज्य है। मेघालय को तत्कालीन ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा या ब्रिटिश राज के समय मेघालय को पूर्व के स्कॉटलैंड की संज्ञा दी गई है, अर्थात ब्रिटिश शाही अधिकारियों द्वारा इसे पूर्व के स्कॉटलैंड की संज्ञा दी गई है मेघालय को। मेघालय जो शब्द है ये एक संस्कृत मूल से निकला हुआ शब्द है। किस प्रकार का शब्द है? संस्कृत मूल से निकला हुआ शब्द है। इसकी व्युत्पत्ति कलकत्ता विश्वविद्यालय के भूगोलवेत्ता डॉक्टर एस पी चटर्जी द्वारा की गई है। किसके द्वारा की गई है? डॉक्टर एस पी चटर्जी द्वारा की गई है। कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है कि जो मेघालय शब्द है इसकी व्युत्पत्ति किसके द्वारा की गई है, तो वो है आपके कलकत्ता विश्वविद्यालय के भूगोलवेत्ता डॉक्टर एस पी चटर्जी के द्वारा की गई है। लेकिन जैसे ही इसका नाम मेघालय पड़ा तो वहाँ के निवासियों द्वारा भारी विरोध का सामना करना पड़ा। क्यों सामना करना पड़ा? कि, कि पूर्वोत्तर क्षेत्र के जो अन्य राज्य हैं उन, उन राज्यों के नाम वहाँ के निवासियों से बिलोंग करते हैं। जैसे कि अहोम लोगों का असम, नागा जनजाति का नागालैंड, मिजो वासियों का आपका मिजोरम। इसी तरह जो मेघालय की जो मुख्य जनजाति है नाग, गारो, खासी, जैंतिया, उनके नाम से कहीं भी मेघालय का मैच नहीं होता। इस वजह से इसका भारी विरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन कालांतर में इसको अपना लिया गया है, क्योंकि हमारी जो संस्कृति ही ऐसी होती है कि हम लोग एक्सेप्टेंस के सिद्धांत पर काम करते हैं, अर्थात हम सब ग्रहण करते हैं कुछ भी आ जाए। तो इसी प्रकार मेघालय के निवासियों द्वारा मेघालय शब्द को अपना लिया गया। ठीक है, इसके बाद ये जो मेघालय है, मेघालय की जो आपकी पश्चिमी सीमा और दक्षिणी सीमा, ये बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करती है। ठीक है, ये आपका पश्चिमी सीमा है, ये आपकी दक्षिणी सीमा किसके साथ बाउंड्री शेयर करती है? ये बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करती है। और इसकी जो उत्तरी सीमा है और पूर्वी सीमा है, ये किसके साथ बाउंड्री शेयर करती है? ये आपकी असम के साथ बाउंड्री शेयर करती है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो मेघालय राज्य है ये किस देश के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो आपके ये बांग्लादेश है। बांग्लादेश के पश्चिमी और दक्षिणी सिरे की तरफ या दक्षिणी डायरेक्शन की तरफ ये बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है, और नॉर्थ और ईस्ट की तरफ ये असम राज्य के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, इसकी राजधानी क्या है? आसाम है, वो सॉरी शिलांग है, जिसे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पूर्व के स्कॉटलैंड की संज्ञा दी गई है। मेघालय एक संस्कृत मूल से निकला हुआ शब्द है। इस शब्द की व्युत्पत्ति कलकत्ता विश्वविद्यालय के भूगोलवेत्ता डॉक्टर एस पी चटर्जी द्वारा की गई है। ठीक है, इसकी स्थापना 21 जनवरी 1972 को, 21 जनवरी 1972 को की गई है। 21 जनवरी 1972 से पहले ये जो मेघालय है ये असम का एक संवैधानिक पार्ट हुआ करता है, पार्ट हुआ करता था। लेकिन 21 जनवरी 1972 को असम के तीन जिले, गारो जिला, खासी जिला और जयंतिया जिला को काट करके एक नया राज्य मेघालय अस्तित्व में लाया गया है। ठीक है, तो कौन सा राज्य? मेघालय राज्य अस्तित्व में लाया गया। कब लाया गया? 21 जनवरी 1972 को। असम के कितने जिलों को काट करके? तीन जिलों को काट करके। कौन कौन से? गारो जिला, खासी जिला और जयंतिया जिला को काट करके। लेकिन 21 जनवरी 1972 से पहले इसको एक अर्धस्वायत्त राज्य का भी दर्जा दिया गया है, अर्थात 1970 को इसको अर्ध स्वायत्त का राज्य, अर्ध स्वायत्त राज्य का भी दर्जा दिया गया है। ठीक है, कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि मेघालय को 21 जनवरी 1972 से पहले अर्ध स्वायत्त राज्य का दर्जा कब दिया गया है? तो ये आपका 1970 में इसको अर्ध स्वायत्त राज्य का दर्जा दिया गया है। ठीक है, स्थापना कब हुई? 21 जनवरी 1972 को। अर्ध स्वायत्त राज्य कब बनाया गया इसको? 1970 को, अर्थात पूर्ण राज्य बनने से पहले ये अर्ध स्वायत्त राज्य था। किससे काट के बनाया गया? असम के किसके कितने जिले? तीन जिले। कौन कौन से? गारो, खासी, जयंतिया जिला। ठीक है, मेघालय जो राज्य में अधिकतर जो आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज है वो इंग्लिश है। कौन सी लैंग्वेज है? अंग्रेजी लैंग्वेज है यहाँ की आधिकारिक भाषा। लेकिन इसके अलावा गारो, घासी, जयंतीय भाषा भी बोली जाती है। कौन सी? गारो, खासी और जयंतीय भाषा भी बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ पर पनार और बिनाट के अलावा हाजोंग भाषा का भी प्रयोग किया जाता है। कौन सी भाषा का? हाजोंग भाषा का भी प्रयोग किया जाता है। ये जो हाजोंग भाषा है किस क्षेत्र बोली जाती है? कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि हाजोंग भाषा किस क्षेत्र बोली जाती है, क्योंकि गारो जो भाषा है गारो हिल्स पर बोली जाती है, खासी खासी हिल्स पर बोली जाती है, जयंतीय भाषा आपकी जयंतीय हिल्स पर बोली जाती है। इसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हाजोंग भाषा है वो किस क्षेत्र पर बोली जाती है? तो ये जो मेघालय की जो बांग्लादेश के साथ लगने वाली दक्षिणी पहाड़ियां हैं, इस क्षेत्र पर रहने वाले लोगों को वार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वार कहा जाता है, वार कहा जाता है, वार जनजाति कहा जाता है। और ये जनजाति आप हाजोंग भाषा का प्रयोग करती है, अर्थात ये जो वार जनजाति है हाजोंग भाषा का प्रयोग करती है और कहाँ रहती है? बांग्लादेश के साथ मेघालय की दक्षिणी, मेघालय के साथ सटी हुई दक्षिणी पहाड़ियों में, बांग्लादेश के साथ सटी हुई दक्षिणी पहाड़ियों में ये हाजोंग जनजाति वार जनजाति रहती है जो हाजोंग भाषा का प्रयोग करती है। ठीक है, किस भाषा का? हाजोंग भाषा का। कौन सी जनजाति? वार जनजाति। ठीक है, तो हमने भाषा पढ़ा है, अंग्रेजी यहाँ की आधिकारिक भाषा है, गारो खासी जयंतिया भी यहाँ बोली जाती है, कुछ क्षेत्रों पर पिनार और बिनाट बोली जाती है, लेकिन हाजोंग भाषा बांग्लादेश के साथ सटी हुई दक्षिणी पहाड़ियों पर बोली जाती है। वंश प्रणाली, देखिए जो बांग्लादेश ये आपका मेघालय राज्य है, इसकी जो वंश प्रणाली है भारत के अन्य राज्यों की अपेक्षा बिल्कुल भिन्न है। देखिए भारत के अन्य राज्यों में जो वंश प्रणाली है, पिता की पैतृक संपत्ति का जो हकदार होता है, जो उत्तराधिकारी होता है, वो पुत्र होता है। लेकिन इस मेघालय राज्य में, इस मेघालय राज्य में पिता की पैतृक संपत्ति की अधिकारी उसकी छोटी बेटी होती है। ठीक है, वो छोटी बेटी ही अपने माता-पिता की देखभाल करती है। ठीक है, अर्थात यहाँ पर मां म्रातवंशी प्रणाली चलती है। कौन सी प्रणाली? म्रातवंशी प्रणाली चलती है, म्रातवंशी प्रणाली, अर्थात महिला के नाम पर या माता के नाम पर वंश का नामकरण होता है। यहाँ के जो वंश का नामकरण होता है, सबसे छोटी बेटी ही अपनी पैतृक संपत्ति की उत्तराधिकारी होती है। तो ठीक है, कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है कि पूर्वोत्तर क्षेत्र का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर म्रातवंशी प्रणाली पाई जाती है, तो वो है आपका मेघालय। ठीक है, तो इससे यह सिद्ध होता है कि मेघालय की जो गारो खासी जन, गारो खासी जयंती की जो जनजातियां हैं वो महिला सशक्तिकरण में हजारों सालों से पहले से ही वो अपना योगदान देती रही हैं, मतलब कि पहले से ही वो जागरूक थी। आज हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना लॉन्च कर रहे हैं, लेकिन वो हजारों साल से ही अपनी छोटी बेटी को पैतृक संपत्ति के अधिकारी मानती थी। अर्थात वो महिला सशक्तिकरण या बालिका को जो उसका उपयोग क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंसी है वो पहले से जानती थी। ठीक है, हमने वंश प्रणाली पढ़ ली है, कृषि पढ़ेंगे। जो आपकी जो मेघालय में मुख्यतः जो कृषि है वो झूम कृषि अत्यधिक मात्रा में की जाती है और यहाँ की जो खाद्य फसल है, खाद्यान्न फसल है, वो आपका धान है। क्या है? झूम कृषि की जाती है अधिकतर मात्रा में। मुख्य खाद्यान्न फसल क्या है? धान है। मुख्य खाद्यान्न फसल आपकी धान है। और यहाँ जो अर्थव्यवस्था वो कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है। कौन सी अर्थव्यवस्था है? कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है, जिसको अगेरियन अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अगेरियन अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। कौन सी अर्थव्यवस्था पाई जाती है? कृषि आधारित अर्थव्यवस्था है, जिसको हम अगेरियन अर्थव्यवस्था भी कहते हैं, जिसमें वाणिज्यिक वन उद्योग का या वाणिज्यिक वन उत्पाद का अत्यधिक महत्वपूर्ण रोल है। किस उत्पाद का? वाणिज्यिक वन आधारित उत्पाद, वन आधारित उत्पाद का इस अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, इस अगेरियन अर्थव्यवस्था में वन आधारित उत्पाद का प्रमुखता योगदान है। इसी वजह से यहाँ पर कृषि आधारित अर्थव्यवस्था पाई जाती है। इस अर्थव्यवस्था को क्या बोलते हैं? अगेरियन अर्थव्यवस्था बोलते हैं। क्योंकि वन आधारित उत्पाद इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस जो मेघालय का 70% क्षेत्र जो वनाच्छादित है। क्या है? वनाच्छादित है। ये हमने कृषि पढ़ लिया है। भौगोलिक तथ्य के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, जो मेघालय है, गारो जिला, खासी जिला और जयंतिया जिला को काट कर बनाया गया है। तो ये जो गारो जिला है वो गारो पहाड़ी पर स्थित है, और जो ये खासी जिला है वो खासी पहाड़ी पर स्थित है, और जो जयंतिया जिला है वो जयंतिया पहाड़ी पर स्थित है। ठीक है, ये देखिए गारो खासी जयंतिया, इस गारो खासी जयंतिया को सम्मिलित रूप से शिलांग पठार क्या बोला जाता है? शिलांग पठार या मेघालय का पठार बोला जाता है। ठीक है, इस गारो खासी जयंतिया के पर्वतीय क्षेत्रों को मिलाकर जो पठार बनता है उसको हम शिलांग पठार या मेघालय पठार बोलते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि गारो खासी जयंतिया के सम्मिलित रूप को शिलांग पठार या गारो पहाड़ मेघालय पठार बोलते हैं। ये जो शिलांग पठार है ये मेघालय तक ही सीमित नहीं है, ये असम के कार्बी एलोंग क्षेत्र तक सीमित है। इसी वजह से इस पठार को कार्बी एलोंग का पठार या शिलांग का पठार या मेघालय पठार भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? कार्बी एलोंग का भी पठार बोला जाता है, कार्बी एलांग का पठार भी कहा जाता है।
शिलांग पठार भी कहा जाता है और मेघालय पठार भी कहा जाता है, क्योंकि जो मेघालय एक मेघालय में समतल मैदान बिल्कुल नहीं पाया जाता है। यहाँ पर आपका पर्वतीय क्षेत्र, ऊंची पहाड़ियाँ, नीची घाटियाँ, ऊंच नीची जमीन पाई जाती है, ठीक है। और इस पठार की जो चट्टाने हैं वो आर्कियन श्रेणी की चट्टानें हैं। किस श्रेणी की चट्टाने हैं? आर्कियन श्रेणी की चट्टाने हैं। देखिए इस शिलांग पठार में जो चट्टानें पाई जाती हैं शिलांग पठार में, वो किस श्रेणी की चट्टान है? आर्कियन श्रेणी की चट्टानें हैं। चट्टानें भी कई प्रकार की होती है, आर्कियन श्रेणी की चट्टानें, कुडप्पा क्रम की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानें, विंध्य क्रम की चट्टानें और गोंडवाना क्रम की चट्टानें, जो हम बाद में पढ़ेंगे इसके बारे में। लेकिन ये पढ़ते हैं कि शिलांग पठार में जो चट्टानें पाई जाती है वो किस श्रेणी की चट्टान है? आर्कियन श्रेणी की चट्टानें। और इस आर्कियन श्रेणी की चट्टानों की विशेषता ये होती है कि इस आर्कियन श्रेणी की चट्टानों में ढेर, मतलब कि आपकी भूगर्भिक संपदा ढेर सारी मात्रा में पाई जाती है, बहुतायत मात्रा में भूगर्भिक संपदा पाई जाती है, जैसे कि आपकी कोयला, चूना, संगमरमर, यूरेनियम और आपका सिल्मेनाइट। अर्थात जो शिलांग पठार है इसमें आर्कियन श्रेणी की चट्टानें पाई जाती हैं। इस आर्कियन श्रेणी की चट्टानों में भूगर्भिक संपदा जैसे कोयला, चूना, संगमरमर, यूरेनियम, सिल्मेनाइट आदि प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। इसके अलावा ये जो पठार है वो एक हाईलैंड पठार है। कौन सा पठार है? हाईलैंड पठार है। हाईलैंड पठार है। इस पठार की मुख्य विशेषता यह है कि जब मेघालय में भारी वर्षा होती है या बाढ़ का एक प्रकोप आता है तो ये हाईलैंड पठार बाढ़ को रोकने में बहुत उपयोगी है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये आता है कि पूर्वोत्तर क्षेत्र में हाईलैंड पठार कहाँ पर पाया जाता है, तो वो आपका मेघालय राज्य में हाईलैंड पठार पाया जाता है। और हाईलैंड पठार किसको कहा जाता है? शिलांग पठार को हाईलैंड पठार कहा जाता है, ठीक है। शिलांग पठार को ही हाईलैंड पठार कहा जाता है। कई नाम है, शिलांग पठार, मेघालय पठार, कार्बी आंगलोंग का पठार, हाईलैंड पठार, ये सभी किसके? शिलांग पठार के ही भाग हैं, मतलब उसी के नाम हैं, ठीक है। तो हमने उनकी चट्टानें पढ़ लिया है। इसके अलावा यहाँ पर जो गारो है, खासी है, ये जयंतिया के सम्मिलित रूप का हमने शिलांग पठार नाम दिया है। तो इस पठार की जो ऊंचाई है वो 105 मीटर से लेकर के 1911 मीटर तक है। कहाँ तक है? इस पठार की जो न्यूनतम ऊंचाई 105 मीटर है, अधिकतम ऊंचाई 1911 मीटर है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि गारो खासी जयंतिया में सबसे ऊंची पहाड़ी कौन सी है या सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है, तो ये खासी पहाड़ी का शिलांग पीक। कौन सा? शिलांग पीक।
जिसकी ऊंचाई 1911 मीटर है। सबसे ऊंचा क्षेत्र है शिलांग पीक। यहाँ पर शिलांग पीक में एक खास विशेषता कि यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स का एक एयरफोर्स स्टेशन भी है कि अगर आ जाए कि इनमें से किस पहाड़, किस पीक पर या किस पहाड़ी पर इंडियन एयरफोर्स का स्टेशन है तो वो आपका शिलांग पीक है। और गारो खासी जयंती में सबसे उच्चतम शिखर कौन सा है? शिलांग पीक है। या शिलांग पठार का सबसे उच्चतम शिखर कौन सा है? तो वो शिलांग पीक है, जिसकी ऊंचाई 1911 मीटर है। ठीक है, और ये शिलांग पीक किसका भाग है? खासी पहाड़ी का भाग है। ठीक है, और खासी पहाड़ी में ही मेघालय की राजधानी शिलांग स्थित है। क्या? शिलांग शहर जो है, जो भारत का सौवां स्मार्ट सिटी के रूप में नॉमिनेट किया गया है, सौवीं स्मार्ट सिटी के रूप में नॉमिनेट किया गया है, वो शिलांग शहर किस पहाड़ी का भाग है? खासी पहाड़ी का भाग है। इस खासी पहाड़ी के पूरब में, सॉरी पश्चिम में आपका गारो है, गारो हिल्स है, और पूरब में जयंतिया हिल्स है, बीच में आपका खासी हिल्स है। अब देखिए इसके पूर्व, इसके पश्चिम में, इसके पश्चिम में गारो हिल्स है, तो गारो हिल्स का उच्चतम शिखर आपका नोकरेक है। क्या है? नोकरेक है, नोकरेक है। अब हमने यहाँ पर इसका भौगोलिक तथ्य का अध्ययन कर लिया है। इसके बाद हम वन्य जीवन पढ़ेंगे। वन्य जीवन में हमने अभी पढ़ा है गारो हिल्स। ठीक है, गारो हिल्स का उच्चतम शिखर कौन सा है? नोकरेक है। तो गारो हिल्स के पश्चिम में ही, गारो हिल्स के पश्चिम में, ठीक है, गारो हिल्स के पश्चिम में आपका पाया जाता है नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व। क्या पाया जाता है? Nokrek, Nokrek biosphere, Nokrek biosphere reserve. इसकी स्थापना भारत सरकार ने 1988 में की थी। कब की थी? 1988 में की थी। इस बायोस्फीयर रिजर्व को यूनेस्को द्वारा, यूनेस्को द्वारा 2009 में map programme, M A B, map programme, man and biosphere reserve programme, man and biosphere programme, biosphere sphere programme के अंतर्गत शामिल किया है। कब शामिल किया? 2009 में। ठीक है, नोकरेक के पश्चिमी, पश्चिमी, ए, पश्चिम की तरफ आपका Nokrek biosphere, sorry Garo hills के पश्चिम की तरफ नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व है, जिसकी स्थापना भारत सरकार ने 1988 में की थी, जिसको यूनेस्को ने 2009 में map man and biosphere reserve programme के अंतर्गत शामिल किया है। ठीक है, इसी गारो हिल्स के दक्षिण में बल्फाराम राष्ट्रीय उद्यान है। क्या है आपका? एक ये हो गया बल्फाराम राष्ट्रीय उद्यान है, बल्फाराम राष्ट्रीय उद्यान है।
ये राष्ट्रीय उद्यान जैव विविधता के मामले में मेघालय में अग्रणी स्थान रखता है। क्या रखता है? अग्रणी स्थान रखता है। किस मामले में? जैव विविधता के मामले में, क्योंकि यहाँ पर स्तनधारी, पशु, पक्षी, वृक्ष के अत्यधिक मात्रा में वैरायटी पाई जाती है। इसी वजह से बल्फाराम राष्ट्रीय उद्यान आपका जैव विविधता के मामले में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हमने पढ़ लिया गारो हिल्स के पश्चिम में आपका नोकरेक पाया जाता है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत सरकार ने की है। यूनेस्को द्वारा उन्नीस दो हज़ार नौ में इसको मैप प्रोग्राम के अंतर्गत शामिल किया गया। मैप का full form man and biosphere programme के अंतर्गत शामिल किया गया। गारो हिल्स के ही दक्षिण में आपका बल्फाराम राष्ट्रीय उद्यान है, जिस जैव विविधता का विशाल भंडार पाया जाता है। ठीक है, और इसके अलावा आपका मेघालय में तीन अभ्यारण्य पाए जाते हैं। ठीक है, कौन कौन से? पहला आपका नांग खाईलेम अभ्यारण्य। इस अभ्यारण्य की मेन विशेषता क्या है कि नांगा इसका ये मेघालय का सबसे बड़ा बड़ा पक्षी great Indian hornbill, great Indian hornbill पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ग्रेट इंडियन हार्निबल पाया जाता है। दूसरा आपका अभ्यारण्य है सीजो अभ्यारण्य, सीजो अभ्यारण्य। तीसरा अभ्यारण्य है आपका बाघमारा अभ्यारण्य। ठीक है, नांग नांग खाई लेम अभ्यारण्य की विशेषता है ग्रेट इंडियन हार्निबल पाया जाता है। और सीजो और बाघमारा अभ्यारण्य की विशेषता यह है कि यहाँ पर एक विशेष प्रकार का प्लांट पाया जाता है, एक कीट भोजी प्लांट पाया जाता है जो अधिकतर कीटों का सेवन करता है। उस कीट भोजी प्लांट का नाम है नेपेंथिस खासियाना। क्या नाम है? नेपेंथिस खासियाना, जिसको पिचर प्लांट भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? पिचर प्लांट। तो अभी केबीसी में अभी एक हफ्ते पहले क्वेश्चन भी आया था कि उसमें एक चित्र दिखाया गया एक प्लांट का, उसमें पहचानना था कि कौन सा प्लांट था, तो वो पिचर प्लांट था। वो देखो ऐसे चित्र था उसका, ऐसे था और ऐसे उसका ढक्कन था। जैसे ही इस पिचर प्लांट में जैसे ही यहाँ पर कीट कोई प्रवेश करता है, इंसर्ट करता है, तो ये ढक्कन पूरा बंद हो जाता है। ठीक है, तो अर्थात ये पिचर प्लांट जो है, जिसका नाम वैज्ञानिक नाम नेपेंथिस खासियाना है, अधिकतर की, कीट भोजी पौधा है, जो आपका सीजो अभ्यारण्य और बाघमारा अभ्यारण्य की विशेषता है। इसको वहाँ की भाषा में वहाँ के लोकल निवासियों द्वारा मेमांग कॉक्सी की नाम दिया गया। क्या दिया गया? मेमांग कॉक्सी, मेमांग कॉक्सी नाम दिया गया है। क्या नाम दिया गया? मेमांग कॉक्सी नाम दिया गया है। इस मेमांग कॉक्सी को नेपेंथिस खासियाना या पिचर प्लांट बोला जाता है, जो सिजो अभ्यारण्य और बाघमारा अभ्यारण्य की विशेषता है। नांग खाइलैंड अभ्यारण्य की विशेषता ग्रेट इंडियन हार्नबिल यहाँ पाया जाता है। ये हमने वन्य जीवन के बारे में पढ़ लिया है। अब पढ़ेंगे वहाँ के जलवायु के बारे में।
जो मेघालय जो है भारत का सबसे आर्द्रतम क्षेत्र में से एक है, अर्थात सबसे गर्म क्षेत्र में से एक है। यहाँ जो आपका गारो खासी जयंतिया में जो है, गारो एक थोड़ा निचला इलाका है, यहाँ जो तापमान है वर्ष भर में सबसे अधिक यहाँ पाया जाता है। और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं अर्थात खासी की तरफ जाते हैं तो मौसम ठंडा होता प्रतीत होता है और शिलांग पीक के आसपास बिल्कुल ठंडा हो जाता है। इसी वजह से जब उत्तर भारत में गर्मी पड़ती थी तो तत्कालीन ब्रिटिश अधिकारी यहीं पर माइग्रेट होकर शिलांग पीक पर आते थे। इसी वजह से इस शिलांग पीक को भारत का पूर्व, पूर्व का इस, पूर्व के स्कॉटलैंड की संज्ञा दी गई। ठीक है, तो नोकरेक पर कम तापमान रह, ज़्यादा तापमान रहता है वर्ष भर, और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं, खासी की तरफ जाते जाते हैं तो मौसम टेम्परेचर कम होता जाता है। इसके अलावा खासी जो है, खासी के दक्षिण की तरफ एक क्षेत्र पाया जाता है जिसका नाम है सोहरा। क्या नाम है? सोहरा। सोहरा, जिसको हम चेरापूंजी भी बोलते हैं, चेरापूंजी, जो एक कैलेंडर माह में, एक कैलेंडर माह में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड करता है। क्या करता है? एक कैलेंडर माह में सर्वाधिक वर्षा करने का रिकॉर्ड सोहरा या चेरापूंजी में होता है। इसके अलावा यहीं पर खासी में ही एक क्षेत्र पाया जाता है मसिनराम। मसिनराम एक कैलेंडर वर्ष में, एक कैलेंडर वर्ष में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड मसिनराम में है। ठीक है, तो हमने पढ़ा है खासी के जो क्षेत्र है सेहरा और चेरापूंजी में एक कैलेंडर माह में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड है और मसिनराम में एक कैलेंडर वर्ष में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि एक कैलेंडर माह में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड किसके पास है, तो मसिनराम भी दिए रहता है और चेरापूंजी भी दिए रहता है। तो चेरापूंजी में, क्योंकि इसमें एक कैलेंडर माह में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड चेरापूंजी के नाम है और एक कैलेंडर वर्ष में सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड मसिनराम के नाम है। ठीक है, और ये दोनों क्षेत्र किसके भाग हैं? खासी पर्वत के पर्वतीय क्षेत्र के भाग हैं। ठीक है, हमने जलवायु पढ़ लिया है, अब पढ़ेंगे हम राजमहल गारो गैप। ठीक है, राजमहल गारो गैप पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर कुछ पास कर देता हूं मैं। देखिए ये बांग्लादेश है, सॉरी ये मेघालय है, ये किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, ये हमारा आपका ये वेस्ट बंगाल हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया। ये आपका ईस्ट बंगाल था, पूर्वी बंगाल था, जो 1972 के पहले पाकिस्तान का पार्ट हुआ करता था। ठीक है, किसका पार्ट हुआ करता था? पाकिस्तान का पार्ट हुआ करता था। लेकिन 1972 के इंडो पाक वार की वजह से भारत ने इसको आज़ाद करवाया और इसको नया नाम दिया। क्या नाम दिया? बांग्लादेश नाम दिया।
बांग्लादेश नाम दिया। तो ये जो वेस्ट बंगाल है, यहाँ पर एक पहाड़ी है, राजमहल पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी? राजमहल पहाड़ी। इस राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार शिलोंग पठार है, ठीक है। जो शिलोंग पठार की जो पहाड़ियां हैं, गारो खासी जयंतियां, ये राजमहल पठारी का ही भाग है, ठीक है, राजमहल पहाड़ी का ही भाग है। इस राजमहल पहाड़ी का पूर्वी विस्तार आपका शिलांग पठार है, यह कार्बी एलोंग का पठार है। अब बीच में ये कटा फटा का कटा कटा फटा क्षेत्र हो जाता है, इसी वजह से ये थोड़ा सा अंतर दिखाई देता है। राजमहल पहाड़ी और गारो शिलांग पठार के बीच एक अंतर दिखाई देता है। ये अंतर किस वजह से आता है? ये अंतर आपका जो यहाँ से ब्रह्मपुत्र और गंगा हिमानी नदियाँ आती हैं, इस अपने लाए गए अवसादों का बीच के पार्ट को काट देती हैं, अर्थात राजमहल और शिलांग पठार के बीच के बीच के भाग को काट देती है। इसी वजह से बीच का जो भाग है कटा फटा दिखाई देता है। इस बीच के भाग को, कटे फटे भाग को क्या बोलते हैं? रा, राजमहल गारो गैप, राजमहल गारो गैप या मालदा गैप। कभी कभी राजमहल गारो गैप न दे करके मालदा गैप देता है, मालदा गैप, ठीक है। अर्थात हम कह सकते हैं कि राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के बीच एक गैप सा दिखाई देता है। ये गैप किसके द्वारा होता है? ब्रह्मपुत्र और गंगा द्वारा लाए गए अवसादों के कारण बीच का भाग कटा-फटा दिखाई देता है। इस वजह से राजमहल पहाड़ी और शिलांग पठार के बीच एक गैप दिखाई देता है। इस गैप को क्या बोलते हैं? राजमहल गारो गैप या, या मालदा गैप भी बोलते हैं। और ये जो राजमहल गैप है ये आपका छोटा नागपुर पठार का भाग है, छोटा नागपुर पठार का भाग है और दक्षिणी प्रायद्वीप का भाग भी कह सकते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है कि जो राजमहल पहाड़ी है वो किस पठार का भाग है, तो छोटा नागपुर पठार का पूर्वी भाग, पूर्वी विस्तार राजमहल पहाड़ी है। और राजमहल पहाड़ी किसका भाग? दक्षिणी प्रायद्वीप का भाग है। और कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो गारो खासी जयंतिया या आपका शिलांग पीक है ये किसका भाग है, तो ये आपका राजमहल पहाड़ी का भाग है, ठीक है। इसके साथ कभी-कभी ऑप्शन ये आता है कि हिमालय एक ऑप्शन देता है, लेकिन वो हिमालय का पार्ट नहीं है, ठीक है। जो आपका शिलांग पठार वो हिमालय का पार्ट नहीं है, राजमहल पहाड़ी का एक विस्तार है और राजमहल पहाड़ी छोटा नागपुर का एक विस्तार है। तो हम कह सकते हैं कि जो ये आपका शिलांग पठार है इसको उत्तर कचार पठार भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? उत्तर कचार पठार, उत्तर कचार पठार भी बोला जाता है, ठीक है। ये उत्तर कचार पठार छोटा नागपुर पठार से ये भ्रंश द्वारा अलग होता है। ये जो भ्रंश बनता है ब्रह्मपुत्र और गंगा के द्वारा, इस भ्रंश के द्वारा अलग होता है, ठीक है। ये हमने राजमहल गारो गैप पढ़ लिया है। अब हम पढ़ेंगे जल संग्रह का तरीका। जल संग्रह का तरीका मेघालय के निवासियों द्वारा हजारों सालों से प्रयोग किया जाता है। देखिए मेघालय जो है पर्वतीय क्षेत्र है पूरा। इस पर्वतीय क्षेत्र में कभी-कभी ऊपर जो जलाशय रहते हैं, झील रहते हैं, वहां से अपने खेतों में, एक सीढ़ीदार खेतों में पानी लाने के लिए किस प्रकार का एक प्रणाली यूज की जाती है, वो प्रणाली के बारे में पढ़ेंगे। देखिए जैसे ये मान लो एक जलाशय है इस पहाड़ी के ऊपर, और।